पत्रस उस से कहने लगा देख हम तो सब को छोड़ कर तेरे पीछे हो लिए ये शुने का मैं तुम से सच कहता हूं जो कोई ऐसा नहीं जिसने मेरे और सुसमाचार के लिए घर, भाईयों, बहन, माता, पिता या बाल, बच्चों और खेतों को छोड़ दिया हो और इस समेश सौगुना ना पाए और भाईयों, बहनों, मताओं, बाल, बच्चों, खेतों को पर सताव के साथ और परलोक में अनंध जीवन बहुत तेरे जो पहले हैं पिछले होंगे जो पिछले हैं वो पहले होंगे इस वच्चन के लिए जोर से बोलो, आमे, उच्ची अवाज से बोलो, आमे आज जो वच्चन में आपको देने वारा उध्यान से सुनना बहुत साल पिले जब मैं पहले दिन कॉलेज में कया मेरा एंजिंदरिंग का कॉलेज बहुत साल लड़कों को मैंने दिखा उधर योगि वो चंडीगर के पास से चंडीगर के लड़कों को देखा वो लड़ने में बहुत तेज थे, ऐसे सुडेंट्स थे, लड़ाई में बड़े तेज थे लड़कियों के लिए बड़े वो अट्रेक्शन का कारण थे एक लड़का जिसके पटे थे यहां तक लड़कियों के जैसे लंबे-लंबे उसने बाल रखे हुँ थे सब उसको देखे बोलते थे, वाओ लड़कियां बोलते थे, वाओ, लड़के बोलते थे, क्या बात है बदमाशी में ये वो एक आइकोन था वो नशो में चला गया, नशो में था आज वो इस दुनिया में उसको छोड़े हुए इस दुनिया को पंदरा साल हो चुके शाइद चोदा साल हो चुके दुनिया उसको एड्माइर करती थी लेकिन आज वो इस दुनिया में नहीं मर चुके जीसिस का ठैंक्स करता हूँ कि मैं जिन्दा हूँ आज, उनकी तरह मरा नहीं हूँ, तोकि उसी कॉलेज में मैं था, उससे ज्यादा नशों में मैं चला गया था, आज सिंपल हम उसी तरह सेलिबरेट नहीं करेंगे, जिस तरह आम हम रिती रिवाजों के साथ करते हैं, आज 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 वचनों को सुनेंगे, और उससे उस पर चलेंगे, और मेरा बिलीब है, आपकी लाइफ आज सेम नहीं होगे इश्यमसी के नाम में, लोग उसको एडमार करते थे, लाइफ आपको जादा मौके नहीं देती, इश्यमसी ने का, जो मेरे लिए सब को छोड़ देगा, वो पर लोग में अनंद जीवन भी पाएगा, और मैं यहां पर उसको घर भी दूँगा, यहां पर खेत भी दूँगा, यहां पर भाई भी लोग भी दूँगा, इश्यमसी ने का, तुने मेरे लिए छोड़ दिया कुछ, अपने भाई को छोड़ दिया, लुभी तुम मसी में आया, तरे भाई ने तरह विरोध किया, तुने दोस्त को छोड़ दिया, कुछ टाइम के लिए खर को छोड़ दिया, कुछ टाइम के ल जो लोग आज विश्वास में हैं आप हर एक चीज को सौ गोना काटेंगे इश्यमसी के नाब में जुनाब हमारे सामने है हम दुनिया की चकाचौन में रहे के मरना चाहते है जिनको दुनिया अपना आइडल मान दे उनको देखकर उनके पीछे नरक जाना चाहते है या अपने लाइफ आज इश्यमसी को देना चाहते है या कोई आपको इंप्रेस करने के लिए नहीं आया या कोई गवाई खरिदी नहीं हुई यह हर संडे का काम है हर थरस्दे का काम है 17 साल से रेस्टर मुनी चल रही है 17 साल जिर्व यह मिनिस्ट्री में बाकि तो हजारों सालों से चल रही होगा आज आपको डिसीजन लेना है कि मुझे इश्यमसी को अपना जीवन देना है मुझे क्राइस को अपनी लाइफ देना है और अनंद जीवन प्रापत करने और धर्ती पे भी अच्छा जीवन जीने तो यह मुझे उन उनहीं की तरह मरने है जो इस दुनिया में मर गए परमेशों ने का क्या फाइदा होगा तुमें कि सारी दुनिया तुमें चाहे और लेकिन तुम्हारा प्राण नश्ट हो और तुम्हारी आँखे जब खुले तो नर्क में खुले आप त्यारों बदलाव को देखने के लिए यह दुनिया कवा है कोई बदलाव अपने आप नहीं हुआ अगर आप दुबई में जाएं तो आप देखेंगे कि 30-40 साल पहले वहां पे कुछ नहीं था आई दुनिया का हर यक्ति दुबई में रहना चाहता है पता है क्यूं? वहां की सेफटी, वहां के सिस्टम, वहां के चीजें वहां के हर एक चीज लोगों को पसंद आ रही और सली प्रेटिस भी वहां जाके रहना चाहते हैं अगर आप न्यूस पढ़ते हैं, आपको मालूम होगा लेकिन ये बदला आप नहीं हुआ उस देश को चलाने वालों ने ये फैसले किये और उन फैसलों के कारण वो देश बदला हाई या ना चाहे आप क्रिश्चन हैं, चाहे आप यहाँ पे पहली बार आएं आपको ये वचन अगर ध्यान से आपको समझ आ गया आपकी लाइव मैंने का 2022 में चेज नहीं होगी आप जंडों को काड़ेंगे ये शिमसी के नाम बोलते ने पुझा मैं के चंडे कार देते हैं, मैं को परमेशुर की आवर्टिंग है, आप जंडे कारों के 2022 में अब ये होगा कैसे? इतिफाक नाम को कोई भी शब्द बाइबल में नहीं इतिफाक नाम की कोई चीज बाइबल में नहीं अगर आप जिस फैमली में पैदा हुएं ये इतिफाक नहीं जो लाइफ में आपके चैलेंजिस आएं ये इतिफाक नहीं ये परमेश्व का किया हुआ प्लैन था अगर आपके लाइफ में भीमारी और आपको प्रॉब्लम्स ना आती आप आज यहां ना बैठे होते मैं यहां प्रीच ना कर रहा होता अपनी इंजिनरिंग करने के बाद मैं अस्ट्रेले जला गया होता वहां अपनी लाइफ सेट कर ली होती लेकिन परमेश्व ने का जगत की उत्पत्ती से पहले मैंने तुझे चुट लिया अपने कामों के लिए क्यों तो मैरे कामों को जगत में परदर्शित करे आप सब लोग चाहते हो बदलाव देखना आप ध्यान से कान खोल कर वचनों को सुनना प्रेर्टों के काम सोला बाप उसकी उस आयत को अपनी स्क्रिन के उपर हम देखेंगे लिका भीड के लोग उसके विरोध में कठे होकर चड़ाए और हाकिमों ने पॉलूस और सिलास के कपड़े फाड़ कर उतार दिये और उन्हें बैंत मारने की आग्या दी बहुत बैंत लगवा कर उन्होंने उसे बंदी ग्रह में डाल दिया और दारोगा को आग्या दी कि उन्हें चौक्सी से रखें उसने ऐसी बड़ी आग्या पाकर उन्हें भीतर की गोठरी में रखा और उनके पाउं काठ में ठोक दिये आधी रात के लगबग पॉलूस और सिलास प्रार्थना करते वे परमेशों के भजन का रहे थे और कैती उनकी सुन रहे थे इतने में एका एक बड़ा भुकम पाया यहां तक की उस जेल की नीव हिल गई और तुरंत सब ध्वार खुल गए और सब के बंदन खुल पड़े पूरी चर्च बोले आमेश आप बदलाव देखना चाहते हो परमेशों ने मुझे क्लियरली शब्दों में कहा है कल रात को क्लियरली अगर क्रिश्चन लोग अगर मसी लोग अगर यह चर्च बदलाव देखना चाहती है तो आज से कल से आपको रात की प्रार्थनौ में जाना पड़ेगा और आपकी लाइफ कभी भी सेम नहीं होगी नाइट प्रेयर्स में जाना पड़ेगा आपको यह कंडिशन है मैं आपको रेमा वर्ट दे रहा हूँ मैं आपको वह चंद दे रहा हूँ जो परमेशों ने मुझे आपको देने के लिए बोले मैंने का आपको नाइट प्रेयर्स में जाना पड़ेगा situation change होने वाली मैं आपको prophecy दे रहा हूँ आपको night prayers में जाना पड़ेगा आप छंडे काड़ें के 2022 में मैं आपको पता रहा हूँ परमेशो ने कहा था तेरे सामने को ठेर नहीं सकेगा मैंने आपको इसका इबरानी मतलब समझाय था उसका मतलब कोई भी अपने आपको तेरे सामने पेश नहीं कर पाएगा कि मैं फलाना हूँ मैं तेरे सामने अपने आपको पेश करता हूँ देख अब मैं तेरे साथ क्या करता हूँ तेरा बोसन देख तरी कैसे मैं बेंड बजाता हूँ परमिशन ने का कोई तेरे सामने खड़ा नहीं रह पाएगा कोई तेरे सामने ठैर नहीं सकेगा अब सुनो मेरी बात ध्यान से आधी रात के वक्त उससे पहले क्या हुआ पॉलूस और सिलास प्रीच कर रहे थी और उनोंने एक दुष्ट आत्मा को निकाल दिया वो दुष्ट आत्मा जो थी लोगों को भविश्य बता दी थी और उसके बाद पैसे लेती थी और अपने मालिकों को देती थी जब वो औरत पॉलूस के बीचे आ रहे थी पॉलूस को गुस्सा चड़ा और उसके दुष्ट आत्मा को डांटा और दुष्ट आत्मा निकल गई और जब दुष्ट आत्मा निकली तो दुष्ट आत्मा जो होती है ये विरोध लोगों के बीच में से होके करती है शैतान आपका डिरेक्ट विरोध नहीं करता देखा तुम्हारा युद्ध मास और लहू से नहीं बलके अंधकार की शक्तियों परदान हाकिमों दुष्ट आत्मों में भी रैंक्स हैं कुछ दुष्ट आत्मा हैं देशों के लोगों के उपर कपजा करके देशों को चलाने की कोशिश करती कुछ दुष्ट आत्मा हैं ऐसी हैं जो एरिया के उपर कपजा करती किसी-किसी एरिया में आपको मालूम होगा कि सिरुफ किड्नी के रोग जाद हैं किसी-किसी एरिया में सिरुफ कैंसर के रोग जाद हैं फिर दुश्टात्मा लोकल लेवल पर काम करती है, जिसतरा हमारा structure होता है, पुलीस का, कोई हवल्दार है, कोई SSPA, कोई DGPA, दुश्टात्मा भी structure में काम करती है, अब जो दुश्टात्मा निकाली तो विरोध कहां से होगा, डारेक्ट दुश्टातमा बोलने नहीं आएग और एक बात रखो आप ईशू मस्हीर के लिए मरने के लिए नहीं बुलाए कई आप लमबा जीने के लिए बुलाए कई आप aliveand out शॉमर्ट के साथ प्रीच करने के लिस रिए बुलाए कई आप पॉलस को यह बात मालूम थी कि मैं मरने के लिए बुलाए नहीं गया हूँ जब चेलो ने उस पे जब लोगों ने उस पे पत्थर वा करके उसको मारा मरा समझ के चले के इतने पत्थर मारे तो पॉलुस ने एक बार भी नहीं कहा स्टिफनुस की तरह मेरी आत्मा को परमेश्व ग्रहन कर वो चुप रहा उसे मालूम था जब तक मेरे मूँ से निकलेगा मेरी लाइफ कोई नहीं ले सकता और जैसे चेले आके पॉलुस के पास खड़े हुए पॉलुस उठ खड़ा हुआ और फिर से अपने काम पे लग गया आपको मालूम है कि नहीं अब ये पॉलुस जो था ये सीक्रेट जानता था ये भेदों को जानता था पॉलुस आम व्यक्ति नहीं था पॉलुस ने सबसे ज़्यादा कलीसियाएं बाइबल में सबसे ज़्यादा कलीसियाएं पॉलुस ने थभित की है नए नियम में आधे से ज़्यादा जो नियम है जो बाइबल है नए नियम की ईशुमसी के बाद की वो पॉलूस ने लिखी पॉलूस भेदों को जानता था उसे मालूम था कि मुझे प्रॉबलम से बाहर कैसे आना है और बाइबल कहती आधी रात के वक्त धून से पढ़ेंगे फिर से आधी रात के लगबग पॉलूस और सिलास ब्रार्शना करते हुए पर्मेशों के भजन का रहे थे जब उनके पाउं को काठ में ठोका हुआ था वहाँ पर वो बैठ कर माफी नामा लिखने की तयारी नहीं कर रहे थे कि एक सरकार को माफी नामा लिख देते हैं हमें माफ कर दीजिए आपकी एरिये में दोबारा प्रीच करने नहीं आएगे बाइबल का दी आधी रात के वक्त वो उठें हाथों में जंजीरें का कोई बात नहीं धोलकी नहीं जंजीरें बजाते हैं ठप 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 चल तुगाएगा वो का रहें और वो बजा रहें और तायों के साथ आधी रात को और क्यादी देख रहें ये पागल होगें क् इनके पाओं काट में ठुके हुए इन पे ब्यांते मारी पीठ इनकी छिली हुई कपड़े इनके फटे हुए और ये आधी रात को क्या करने पॉलूस और सिलास इस बात को जानते थे भजन सहिता के सभी वचनों को हम पड़ेंगे जब मैं पिछोने पर पड़ा तेरा समर्ण करूँगा तब रात के एक-एक पहर में तुझ पर ध्यान करूँगा कौन कह रहा है ये? भजनकार कह रहा है, दाउद कह रहा है, उसका बेटा कह रहा है हाँ, आगे उसके अगला वचन पड़ेंगे मेरी आँखे रात के एक-एक पहर से पहले खुल गई कि मैं तेरे वचनों पर ध्यान दूँ ये वो लोग है जो आत्मिक रूप से और शारीरिक रूप से बड़े सक्सेस्फुल थे और कोई भी सक्सेस अपने आप नहीं मिलती ये उसकी एक आदत है आप मेरी बात समझ रहेंगे नहीं एक सक्सेस्फुल बंदा कह रहा है मैं क्या बोल रहा है वो एक फिर से बचन पढ़ेंगे कहता है मेरी आँखे रात के एक-एक पहर से पहले खुल गई अगर आप क्रिश्चन्स है और पूरी रात सोते है मैं आपको दावा करता हूँ लिख के देता हूँ शैतान आपका पीछा नहीं छोड़ेगा आपको फाइट करनी पड़ेगी और आप जीतेंगे नहीं आप कहेंगे मैं बहुत अच्छा हूँ लेकिन ये मुसीबत क्यों नहीं पीछा छोड़ रही मेरा ये प्रॉब्लम क्यों नहीं जारी मैं प्रेयर भी कर रहा हूँ मैं ये भी कर रहा हूँ मैं बड़ा पवितरताई में भी हूँ लेकिन एक खास तरह की मुसीबत है एक खास तरह की जो एक प्रेक्ट्रू है जो आपको चाहिए वो आपको नहीं मिल रहा night prayer doubt कर रात के एक एक पहर से पहले मेरी आँखे खुल गए मेरी वाइफ जान दी रात को मैं कैसे प्रार्थना करता हूँ कुछ भी हो night prayer को मैं अपने room में आपको मिलूँगा जब permission ने मुझे लोग देने शुरू किये और वो लोग जब लाखों में होते गए अगर आज आप यहां याँ लाखों में बैठे लाखों ओफल बेटा लाखों बाइख ब्राइश नियुक पैठे जब लाखों लोग से टिल में कुछे नहीं मालो कि वो भीड को कैसे लेते मुझे नहीं मालो उनके लिए entertainment है या मुझे नहीं मालूम, लेकिन सुनो मेरी बात लेकिन मैं परमेश्वर दे बोला था कि परमेश्वर ये सारे लोग किसी को कुछ प्रॉबलम है, किसी को कोई प्रॉबलम है किसी को कुछ दिक्कत है, मैं प्रार्थना में कम होके मैं अपने परिवार में बिजी होके, अपने काम में बिजी होके, कि चर्च कौन सा मुझे तनखवा देती है तो मैं अपना काम भी साथ-साथ करूँ मैं अपने काम में बिजी होके, अपने परिवार में बिजी होके इन लोगों को धोखा देना नहीं चाहता हूँ क्योंकि आगर मेरी प्रेयर दो घंटे भी है तब भी परमेश्वर आपको भेजेगा मैंने ऐसे पास्टर देखें गलत काम करके भी परचार करना नहीं छोड़ते लिगे मैं प्रभू से कहा मैंने का परमेश्वर मैं लोगों को और तुझे धोखा नहीं दूँगा अगर तुम मुझे इतने लोग दे रहे तो मैं घंटों तरी हजूनी में बैठा करूँगा ताकि जब मैं परमेश्वर की प्रेजन से यहां उठके जाऊं तो वचन तरी लोगों के हिर्दे में जाए और दिल में छेद करें अब मेरी बात समझ रहे कि नहीं पॉलूस और सिलास को सीक्रेट मालूम था और वो सीक्रेट था नाइट प्रेयर वो सीक्रेट था रात को परमेश्वर की प्रेजन्स में रहना वो थाई घंटे हो सकता है वो तीन घंटे हो सकता है अगर आप पास्टर हैं वो चार घंटे हो सकता है वो पांच घंटे हो सकता है लेकिन मैं आपको एक बात बता रहा हूँ अगर आपने ये सीक्रेट सीख लिया और नाइट आप परमेशों की प्रेजिस में आपने जाना शुरू कर दिया मैं आपको बता रहा हूँ वो यरीहों की धीवार कितनी बड़ी क्यों नहीं मैं आपको प्रोफेसी दे रहा हूँ 2022 में किरने वाली आपके सामने ये शुमसी के नाम आमेरो चाचाईए मेरे को आलेलूया जोर से बहलो हालेलूया ये वो भेद है जो परमेशों के लोग जानते थे किसी का दिल नहीं करता कि उसके पाउं में कील ठुके हों उसके पीट पर ब्यांते पड़ी हों उसकी बेज़ती हो और रात को वो उठकर प्रार्थन करे किसी का दिल नहीं करता लेकिन उन्हें मालूम था कि ये शुमसी इमोशनल परमेश्वर नहीं हम इमोशन से रोएंगे तो वो हमें चुडाने वाला नहीं हमें वचन पर चलना पड़ेगा और वचन के ऊपर हमें आना पड़ेगा अब सुनो ध्यान से लिखा आधी रात के वो जब वो आराधना कर रहे थे उस जेल की नीव हिली सब के बंधन खुले और लिखा वो सारे लोग आजाद हुए दरोका डर गया, लोग डर गये जेलर डर गये, सब डर गये यह हो क्या रहा है अगर आप ईश्यमोजी की पावर को एक्टिवेट होता देखना चाहते हैं अपनी लाइश में आज से आपको घुटनों पे रात में आना पड़ेगा अगर नाइट प्रेड़ आपको करनी पड़ेगे एक और वचन पड़ेंगे हम उत्पत्ति अब ध्यान से समझना उत्पत्ति उनके देखते हैं याकूब ने कहा यह तो परमेश्र का दल है इसलिए उसने उस्थान का नाम महनेम रखा तब याकूब ने सैयर देश में अर्थार्त एदोम देश में अपने भाई एसाव के पास दूत भेजा और उसने आग्यादी मेरे प्रभू मेरे भाई एसाव से यह कहना कि तेरा दास याकूब तुस्से यों कहता है कि मैं लाबान के यहां परदेशी होकर अब तक रहा मेरे पास गाए बैल, भेड बकरियां, गदे, दास, दासियां और मैंने जो कुछ प्रभू के पास इसलिए संदेश भेजा है कि तेरे अनुगरे के दृष्टी मुझ पे हो वो दूत याकूब के पास लोट कर कहने लगे, हम तेरे भाई एसाव के पास गए थे वैं तुससे भेंड करने के लिए चार सो पूरिश संग लिए चला आता है याकूब जब बाइबल कहती है अपने देश को चला, परविशन ने कहा जा अपने देश में और अपने लबान को छोड़ दे और जा अपने देश में मैं तरे साथ हूँ और रास्ते में जा रहा है और उसने दूद भिजा उसने अपने लड़की को भिजा उसने जा मेरे भाई यह साब से बोल कि मेरे पास गाहे भैल बकरिया सब कुछ है और मैं तेरे पास कुछ भेंड भेशता हूं मेरी भेंड को ग्रेंड कर वो दूत वापिस आके यहकूब को बोलता है तेरा भाई चारसो बंदे लेके तुसे मिलने के लिए आ रहे है आप अपने रिष्टतार को चारसो बंदे लेके जाते हों मिलते हो अगर आप किसी अपनी नानी के घर जा रहे हो, तो 400 बंदे लेके जाते हो, 100 बंदे लेके जाते हो, 50 लेके जाते हो, लेकि जब लड़ने जाना हो किसी ने, तो वो 400 बंदा लेके जाते हो, जब फाइट करनी हो, तो बंदे लेके जाते हो, जब मन साफ ना हो, तो वो बंदे के ले गया जब याकूब ने ये सुना कि वो 400 आदमी लेकर मुझसे मिलने के लिए आ रहा है बाइबल कहती वो डर में पड़ गया और वो घबरा गया और बाइबल कहती उसने अपनी औरत को अपने बच्चों को दल-दल करके आगे भेज दिया और रात को पीछे रह गया और जब वो अकेला रह गया रात को बाइबल कहती उसने पौफ अटने तक यानि फुल नाइट तक जब तक भोर नहीं हुई उसने ब्रार्थना की और वो स्वरक दूद के साथ लड़ता रहा 24 आयत को हम पड़ेंगे याकूब आप अकेला रह गया और कोई पुरिश पौफ अ अपने तक उससे मल युद करता रहा यानि एक स्वरक दूद उससे लड़ता रहा आगे जब उसने देखा कि मैं याकूब पर प्रबल नहीं होता तो उसने उसकी जांग की नस को छुआ और याकूब की जांग की नस उससे मल युद करते ही चड़ गई उसने कहा मुझे जा प्रबल हुआ है यागूब को मालूम था कि जो मुसीबत मेरे सामने है इसमें मेरी स्टेटरजी काम नहीं करेगी मेरी मिन्नते काम नहीं करेंगी त्योंकि यागूब ने एक समय अपने भाई को धोका दिया था और अब उस धोके को बैक करने का पे बैक करने का टाइम आ चुका था वो टर गया उसे मालूम धाब एक ही चीज़ मुझे बजा सकते वो है रात प्रार्थना और वो पूरी रात प्रार्थना करता रहा और स्वरकदूत के साथ यानि युद्ध करता रहा और स्वरदूत ने का मुझे जाने दे भोर हो गई उसने का नहीं जब तक तु मुझे ब्लेस नहीं करेगा उसने का तरह नाम क्या है स्वरदूत ने का उसने का मेरा नाम याकूब है याकूब का मतलब है धोखा देने वाला उसने का अब से तरह नाम याकूब नहीं, इस्राइल होगा, जिसका मतलब है शुद्ध मनवला उसने का क्योंकि तू धोखा देने वाला है, इसलिए तेरा भाई तुझे मारने के लिए आ रहा है क्योंकि अब तेरा नयाय का टाइम आ चुक है आप मेरी बात समझ रहें के नहीं, जो तू बोएगा वो तू अब याकूब को मालूम था कि मुझे अगर ये मुसीबत से बचना है, मुझे कुछ बदलना पड़ेगा और वो रात प्रार्थना में गया, और सुरक्दूत ने उसके नाम को चेंज किया और जब उसने नाइट प्रार्थना की, परमेश्वर ने एसाव के दिल को बतला और उसने उसे मारने का विचार छोड़ दिया अब आपको समझ आरी वो मुसीबत क्यों आपका पीछा नहीं छोड़ती अब आपको समझ आरी कि वो खास एक तरह की मुसीबत जो बार-बार जिससे आप फाइट कर रहें वो क्यों आपको छोड़ के नहीं गई वो डिले जो आप experience कर रहें अपने finance में, अपनी married life में, अपनी marriage होने में वो देरी जो अपने कामों में आप महसूस कर रहें, उसके बीछे अब क्या कारण आपको समझ आ रहा होगा परमेशोर नहीं यह नहीं देखा, कि यह पॉलू सोर सिलास आया या या कूब है, उसने कहा अगर तु मेरे वचनों के उपर चलेगा, रात के कहता एक एक पहर के पहले, मैंने तेरे वचन के उपर क्या दिया, ध्यान दिया इसका मतलब से बाइबल पढ़ी होगी, उसने प्रेयर की होगी, उसने परमेशोर के और ध्यान लगाया होगा आपकी बॉड़ी रात को रिपेयर करते हैं अपने आपको, पता है के नहीं? जब आप सोते हैं तो आप फ्रेश उठते हैं, फ्रेश का क्या मतलब क्या हो जाता है अंदर? क्योंकि सारा दिन आपके दिमाग में, आपके दिल में, आपके ब्लड में आप काम करते हैं, मशीनरी को चलाते हैं और रात को जब आप सोते हैं, आपकी मशीनरी अपने आपको रिपेर करते हैं और जब सुबा आप उठते हैं, फ्रेश होते हैं एक शरीर को मालूम है कि रात को हम मुझे अपने रिपेर करने अपना काम करने लेकिन आत्मिक लोगों को ये मालूम नहीं कि अगर शरीर अपना काम रात को करते है तो आत्मा भी अपना काम रात को करती है लेकिन उसे मालूम नहीं उसे सोना है 9 बजे, उठना है सुपा 8 बजे, आपने तो रिकॉर्ड तोड़ दी है सोने के रात को 10 से 12 बजे आप Facebook चला सकते हैं, रात को 10 से 12 आप computer चला सकते हैं, आप blue film में टेख सकते हैं, लेकिन prayer नहीं कर सकते हैं, इसलिए हालत ऐसी हो चुकी मेरी लाइफ का biggest breakthrough, सबसे बड़ा mode आने से पहले, ये सुख्विंदरी इसकी बात कर गवा है, 8 घंटे, 12 घंटे, 10 घंटे रोज की प्रार्थना थी मेरी, every day जब मैं प्रार्थना करने के लिए prayer के room में खुसता था, तो इन में से कुछ लोग भाग जाते थे, उनको मालूम तो फस गए अब, अब ये 6 घंटे बंदा उठेगा नहीं, तो मुझे काम पे निकलना है, मैं जा रहा हूँ और मैं नहीं जंदा कि मैं इतनी प्रार्थना क्यों करना हूँ, लेकिन परमेशों का आत्मा मुझे बुलता, prayer करना है, prayer करने, prayer करने, continue, prayer prayer, रात को prayer, सुभा प्रेर, दिन को प्रेर, दुभार को, सुनो मेरी वो calling थी, कि परमेशों ने बड़े काम के लिए मुझे तयार कर पैबल कहती है यह अपने लोगों के साथ गया प्रमेश्व ने का यह देश में दरी अधिकार में देता हूं जा लड़ा और जीत तो बाइबल कहती है जब वो लड़े तो लड़ाई से देश को शान्ती मिली और हमारा युद पेश के साथ नहीं समाज के साथ नहीं शैतान के साथ है जो आप शैतान के साथ युद करेंगे आपको शांती मिले वाली उसने का जब उन्होंने लडाई की और परमेशों के बचन के हमसार उस देश को जीता तो लड़ाई के बाद उस लड़ाई से उस देश को शान्ती मिली क्योंकि ये वो लड़ाई है नहीं जो लोग करते हैं एक दूसरे के खिलाफ एक पलिटिकल पार्टी दूसरे के खिलाफ ये वो लड़ाई नहीं ये आत्निक लड़ाई है जो हम शैतान के खिलाफ करते हैं और अगर हम लड़ेंगे तो शान्ती पक्की है यूश मसी के नाम में जूर से बलो हालेलूया पहला शैमूल पंद्रह उसकी 11 आयत में लिखा मैं शाउल को राजा बना के पश्टाता हूँ यूहवा ने कहा क्योंकि उसने मेरे पीछे चलना छोड़ दिया मेरी आग्याओं के पालन नहीं किया तब शैमूल का करोध भड़का और वो रात भर यूहवा की दुहाई देता रहा उस देश को चेंज होने से पहले शाउल के उतरने से पहले और दाउद के चुने जाने से पहले बाइबल कहती वो एक प्रार्थना का बीच था जो शैमूल रात भर परमेश्व को देता रहा लिखा वो रात भर परमेश्व के सामने रहा रात पर परमेश्व की दुहाई देतरा की परमेश्वर इस राजा ने तरी बात को सुनना बंद कर दिया इसे बदल और अपने मन मुतागिक बंदे को भेज और रात प्रार्थना करने के बाद और रातों को दुहाई देने के बाद करमेश्वर ने का मैंने दाउद को चुन लिया जो उससे बहतर काम करेगा मैंने दाउद को चुना जो मेरे मन के अनुसार काम करेगा रात का रिजल्ट नाइट प्रेयर का रिजल्ट जिसको आदत लग गई night prayer करके result लेने की ये एक बड़ी अच्छी आदत है जो आपको लेनी होगी नहीं तो आप सोचते रहेंगे imagine करो अगर रात भर प्रार्थना करने का वचन मैं काट दूँ तो सिर्फ फिर क्या रह जाएगा कि परमेश्वर भी बश्टाता था और शैमूल भी दुखी था वो दुखी रहा शाउल से दुखी रहा बस वो दुख ही रहता अगर वो रात भर प्रार्थना करके उस दुख को चेंज ना करता थो मैं बहुत दुखी हूँ क्योंकि मेरा पती नशेडी है मैं बहुत दुखी हूँ क्योंकि मेरे बच्चा नहीं मैं बहुत दुखी हूँ क्योंकि मेरा फाइनेंस काम नहीं कर रहा मैं बहुत दुखी हूँ क्योंकि ये मुसीब्टे मेरा पीछा नहीं छोड़ती तो क्या करें फिर सारी दुनिया दुखी, तुम भी दुखी हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, जब तक तुम खुटनों पे आने का फ्यस्ता नहीं करते हैं, जब तक तुम परमेशों के सामने राज को जाने का फ्यस्ता नहीं करते हैं, तुखी रहो फिर क्या करने, उसने वचन में लिखा, वचन कभी पढ़ा नहीं, उसने का मांगो तो खटखटाओ तो तुम्हारे लिए, ठूंडो तो तुम, सिर्फ मांगना नहीं, कहता साथ ठूंडना पड़ेगा, साथ खटखटाना पड़ेगा, और कब तक खटखटाना होगा, और रात को खटखटाना होगा, सुबा खटखटाना होगा, तो पहर को खटखटाना होगा, आ बाइबल की पहली किताब उत्वत्ती से लेके, बाइबल के पहला राजा, शाउल से लेके, जो फर्स्ट किंग था इश्यमसी का, यानि यहावा का, इस्राइल का, मैं सच कह रहा हूँ कि नहीं, बाइबल की पहली पुस्तक, बाइबल का पहला राजा, नभीयों से लेके, दा जानते थे, सब जानते थे, याकूब जानता था, रात की प्रार्थना होगी तो काम होगा, इसलिए उसने सारी ओरतों को बोला, कि ओरते जाओ, बच्चे जाओ, सब चले जाओ, मुझे रात अकेले रहके प्रार्थना करनी, शैमुल जानता था कि अब मुझे चेंज करने है और चेंज छोटा मोड़ा नहीं है एक राजा बदलने है एक देश बदलने है राद ब्रार्थना कि इश्व मसी जानता था कि पिता का बोज मुझे है पिता का काम मुझे करने है चेले चुनने काम करने है लेका सारी राद बह पालूस जानता था कि अब मैं बंदनों में हूँ लेकिन बंदन से मुझे मेरे रोना चुड़ा नहीं सकता, मेरा करलाना चुड़ा नहीं सकता, लिका आधीर रात के बाद वह रातना करने के लिए प्रार्थना करने के लिए भजन गाने के लिए उठे भजन साहिता के उन वचनों को फिर से पढ़ेंगे स्क्रीन के उपर 119, 148, 63 और 6 दोनों को पढ़ेंगे भजन साहिता 119 की 148 में लिखा मेरी आँखे राद के एक एक पहर से पहले खुल गई कि मैं तेरे वचन पर ध्यान करो अपने आँखों को बंद करो और बोलो ये बात अपने आपको मेरी आँखे राद के एक एक पहर से पहले खुल गई कि मैं तेरे वचनों पर ध्यान दूँ बोलो अपने आपको 63 उसकी छे आई जब मैं पिछोने पर पड़ा तेरा स्वन करूँगा तब रात के एक एक पहर पे तुझ पर ध्यान करूँगा ये वो लोग थे जो 66 लड़ाईयां लड़के भी 66 जीते और देश की एकॉनमी को कुछ नहीं हुआ ये वो लोग थे शेमूल के जैसे कि सारी उमर एक भी वचन धर्ती वे परमिश्वने किंदर ने दिया बेस्टी नहीं होने थी ऐसा ने दे कुछ भी बोल दो पूरा हो गया डाल दो नहीं पूरा हो काट दो ये ड्रामे बाजी नहीं थी शेमूल के पास यो रात का प्राणी थाओ एलिया रात का प्राणी था पॉलूस रात का इश्व मसी रात को कहां कि ना बेज गना ने कित्थे कुंडी फसी एथे फसी आई समझे कित्थे फसी कित्थे फसी एथे फसी कुंडी एथे क्रिश्चन लोगा दी कुंडी फसी, एथो निकल गए, मैं आपको सच कह रहा हूँ, मैं आपको मैं मुहावरा नहीं दे रहा हूँ, आप जंडे गाड़ो गए दो होजार पाइच में जंडे, मैं सिरू आदा घंडा रात की प्रार्थना की बात नहीं कर रहा हूँ, कि रात नूँ लंच दाइम में रोटी दे कित्ती दो मेंड़ प्रभुजी परकत नहीं, प्रभुजी नूँ छोतकरी प्रभुजी, एक काखा लेवी रोटी दे उत्ती, कि ठंडी ना हो जेगे थे, ये वो वली प्रेयर नहीं है, क्योंकि रात को आप डिस्टर्ब नहीं ह आपका बॉस आपको कॉल करके नहीं बुझेगा कि क्या किया, रात को शैटान आपको बाप की और खिंचेगा और आपको परमिश्वर की और जाने, रात या तो बनाएगी या तो बिगाडेगी आपड़ेगी, बाडी को बता रात को रिकावर करना लेकिन स्पिरिच्वल आत्मियों को यह नहीं बता कि रात को हमने अपनी स्पिरिट को चार्ज करना है, आप समझगे कि नहीं, कहां भसे हुए वो सींग, कहां प्रॉब्लम है, कहां वो दिक्कत है, क्यूं वो काम नहीं हुआ, आपके अच्छे होने के बाबजूद भी आपको समझ आ रही होगी, जिस दिन आप घुटने लगा दोगे, उस दिन आस्मान खुल जाएगा आप लोगों के लिए, जिस दिन आपने सोच लेगे, नाइट आज से खुदा बन की है, अब औरतों को मालूम है, कि मुझे घर का कान करना है, मुझे खाना बनाना है, अपने घर की देखबाल करनी, तो विज्डम से रात को प्रार्थना कर सकती, आत्मियों को मालूम है, टाइम कब निकालना है, और कब प्रार्थना करनी है, टाइम किसी के पास नहीं, टाइम निकालना होता है, अपनी चीजे निर्धारित करनी होती, अपनी प्यारटी निर्धारित करनी होती, कि मेरे जी अपर देश्का राजा भी पढ़ता है उस देश्का परधान मंद्री पढ़ते है और आप बोलते हो कि आपके पष्ट्राइन करने का समय नहीं आपनी हाथों को उठाओ, तेंक यू जीजस आप वाइदा कर रें खुदधा वंजे रात प्रारत्न का अपनी हाथों को उठा उठां P बमची आवाज मेमने हाथों को उठाते हुए होगे कुरेख अपने गुनाहों की कि शुद्छिमा को मांगते हुए और वाइदा करते हुए खिरुक में आज से अप्रात्म की जिंतगियां सेम नहीं होगे वोचिया मेल बरमेश्वा प्राथ में गान्मा वो मुझे दे आज से जब जाजा से वापी साव मैं सेम नहों जिशुमसी के नाम में